तो भाई आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कनेक्टर कैसे लगाना है। जैसे कि ये जो कनेक्टर आप देख रहे हैं, ये जो कनेक्टर, ये कनेक्टर हमारे बॉक्स में जैसे कैसा लगता है। अगर आपका जो कनेक्टर है बॉक्स से निकल गया है, ठीक है जी, जो फिर हम लोग बाहर से ख़रीद के लेकर के आते हैं कुछ इस तरीके का कनेक्टर, ठीक है जी। तो इस कनेक्टर को अपने cable में कैसे लगाना है, कई बार ये कनेक्टर निकल निकल के निकल निकल के 301 का एरर आ जाता है, ठीक है जी। अगर आपके टीवी में 301 का एरर आ रहा है तो आपने क्या करना है, पहले कनेक्टर चेक कर लेना है। आप अगर आपका जो कनेक्टर कुछ इस तरीके के लगे हुए हैं और वो निकल नहीं रहा है बिल्कुल भी खींचने पर भी, ठीक है जी, तो जब नहीं निकल रहा है तो इसका मतलब ये कनेक्टर आपका ठीक है। अगर आपका ये जो कनेक्टर है खींचने पे निकल रहा है तो आपने क्या करना है, इसको कनेक्टर बदलना है। अगर बाहर से आप कुछ इस तरीके का अगर कनेक्टर ख़रीद करके लेके आते हैं, कनेक्टर बहुत तरीके के हैं, अलग अलग तरीके की, अगर मैं वीडियो बनाऊंगा तो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, लंबी हो जाएगी, ठीक है जी। तो इसमें जो कनेक्टर है ये आर जी सिक्स cable का है, ठीक है जी, आर जी सिक्स cable का कनेक्टर है, मेरे पास भी आर जी सिक्स cable है। और तो इसको कैसे काटना है, कैसे लगाना है, देखो मैं आपको एक बारी मैं इसे बता देता हूँ। यहाँ पर ये रहा हमारे पास ये टूल्स है, कहना है ये तार काटने का, ठीक है जी। जो टेक्नीशियन आते हैं वो इस तरीके से अपने तार काटते हैं, ठीक है जी। यहाँ पर इसको काटा और अपना टूल्स बहुत ज़्यादा पुराने हो गए हैं क्योंकि बहुत साल पुराने टूल्स हैं मेरे, तो थोड़ा ये रहा, ठीक है जी। इसकी जो आप कटिंग देख लीजिए, इसकी जो कटिंग है कुछ इस तरीके से रहने वाली है इसकी, ये देख रहे हैं, ठीक है। ये कहीं से पिचका नहीं है और ये तारें हटानी होती हैं इस मेन वायर से। ये वाली कोई भी सी भी कोई सी भी सिंगल वायर नहीं लगनी चाहिए। अगर कोई लगती है तो वही है कि आपका जो टीवी है वो नहीं चलेगा, या चलेगा तो रुक रुक के चलेगा, पिक्चर फ्रीज करेगा। इस वाली cable से कोई भी सिंगल तार नहीं लगी होनी चाहिए, ठीक है जी। तो इसमें क्या करना है, देखो एक तो ये इस तरीके से काट काटता है। इस तरीके से काटने के लिए हमारे पास जैसे कि ये जो कनेक्टर है, ये कनेक्टर देख रहे हैं, ये कनेक्टर कुछ इस तरीके से लग जाएगा, ठीक है जी। यहाँ से मैं लगाता हूँ, ये लग गया। इसको थोड़ा यहाँ पर मैं फोकस करके दिखाऊँ, ये लेवल पर रहना चाहिए, इसके लेवल पे थोड़ा बाहर आ रहा है तो उसको नीचे कर लो बस। और इस तार को थोड़ा सा आगे से काट लो, हल्का सा आगे से, ठीक है जी, देख सकते हैं, हल्का आगे से, ज़्यादा नहीं। तो इस तरीके से ये कनेक्टर लगा सकते हैं आप। और ये कनेक्टर लगने के बाद में एक तो हो गया हमारे पास, जैसे कि मैंने इससे काटा, आप कहेंगे ये तो है नहीं हमारे पास। अब मैं दूसरा तरीका बताता हूँ। नॉर्मल आपके पास कटर या चाकू तेज़ धार वाला हो, ये तो फिर भी इसकी जो धार है वो ख़राब हो रही है, पूरा ख़राब हो रहा है, इसमें धार है ही नहीं, फिर भी मैं इससे काट के दिखाऊंगा, कुछ भी धार नहीं है इसमें। जब नया आता है तो बहुत तेज़ होता है, ठीक है ये बहुत साल पुराना हो चुका है, तो इसको भी मैं अभी साइड में पहले मैं एक ही चीज़ काम करके दिखाता हूँ। और यहाँ पर आपने अब इसको कटिंग करनी है, सबसे पहले यहाँ से देखो इस तरीके से काट लेना है, इतनी जगह छोड़ देनी है एक इंची की, बस एक इंची से सबसे ऊपर की तार काटनी है, ये तार नहीं कटनी चाहिए, ठीक है जी। अब ये कटने के बाद में अब ये तारें काट दो, यहाँ से ऐसे काट दो, ठीक है जी, ऐसे काट दोगे उसको बस ठीक रहेगा। अब यहाँ पर आपने फिर हल्का सा इतना गैप छोड़ना है जो कि उस वाले कनेक्टर में रह रहा था, जो कि आप इसमें देख रहे हैं, इसमें जो रह रहा था ना, अंदाजे से मैं अंदाजे से इतना ही छोड़ रहा था, ज़्यादा नहीं। अब इसको काट देना आपने, ठीक है जी। अब ये छूट गया है यहाँ से यहाँ तक, और थोड़ा सा नाखून से फिर इसको ऐसे करना पड़ता है क्योंकि तार पिचका हुआ होता है, फिर इसको तार को ठीक करना होता है कुछ इस तरीके से, क्योंकि इस वाली मेन वाली वायर में कोई भी ना तो ये लगे ना तो इसका चमकीले वाला ये लगे, ठीक है जी। तो आप ये जो कनेक्टर है वो अपने आसानी से घर पे लगा सकते हैं। कोई सी भी dth हो, tata sky हो, एयरटेल हो, ये नहीं कि एक ही पे काम करेगा। ये लो एकदम वर्किंग कंडीशन, बढ़िया कंडीशन में हो गया और ये चलेगा, ठीक है जी। अपने बॉक्स से भी अपने अटैच करेंगे और जो जो भी सिग्नल की दिक्कत आ रही होगी वो ठीक हो जाएगी, ठीक है जी। तो ये हो गया। अब मैं लगाता हूँ ये वाला कनेक्टर, ठीक है जी। ये कनेक्टर लगाने करके मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इस मशीन से काटते हैं, जो कि ये जो मशीन है वो तार पे चकरा था तो ज़्यादा लंबे से काट दिया, ठीक है। यहाँ पर ये लेवल पे रहना चाहिए, देखो लेवल पे हो गया। अब अपना क्या करना है, ये देखो इसमें जो मैं बता रहा हूँ पहले वही चीज़ें करनी है, इसमें कोई तार नहीं लगना चाहिए इस वाले तार में। अब इस वाले कनेक्टर को हम यहाँ से लगा देंगे, ये यहाँ पर फिक्स हो गया, ठीक है जी। इसके लेवल पे भी रखना चाहिए, इसके लेवल पे अपना कोई से भी dth का cable हो ये ऐसे लगा सकते हो। जो आप नए कनेक्टर लेके आते हो तो इसमें एक वो वो होती है इसके मतलब टाइट करने के लिए कुछ धागा वगैरह जैसे कुछ बांध देते हैं, वो भी बांध सकते हैं। अगर नहीं है तो टाई से भी बांध सकते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पे वो बांध देते हैं। और कुछ नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है इस पर बांधना, ठीक है जी। ये लग गया, ऐसे लगा दो बस, बॉक्स लटके ना, बॉक्स लटकेगा तो ये निकलेगा, अगर रखा हुआ बॉक्स है तो नहीं निकलेगा, ठीक है जी। तो ये तो मैंने अभी काटा है इस चीज़ से। अगर वहीं अगर मुझे इस चीज़ से काटने हैं तो ध्यान में रखना, एक चाकू आता है जो कि तेज़ धार वाला हार्डवेयर पे मिलता है, जो देखा होगा आपने, जो बच्चे स्कूल में लेके जाते हैं वो छोटा चाकू होता है, उसी का एक बड़ा चाकू होता है, ठीक है जी। अब इसका देखो मैंने ये काट दिया बिल्कुल जड़ से, लेकिन जिस तरीके से मैंने ये काटा है उस तरीके से अगर आप काटेंगे तो इसमें मतलब सबसे ये वाला तार नहीं कटना चाहिए। अब देख रहे हैं कितना ज़्यादा ख़राब हो गया है, यहाँ से जो मैं एक तार की बात कर रहा था बहुत ज़्यादा ही तारें निकल रही हैं। तो अब आपने क्या करना है इसमें, अब किसी भी चीज़ की मदद से इसको साफ़ करना है, मतलब कि इस किसी भी चीज़ की मदद से आपने इसको सारी चीज़ें हटा लेनी है आराम आराम से। तार तो एकदम परफेक्ट कटा है, लेकिन वो ये पिचक गया। तो ये चीज़ आप कह रहे होंगे कि ये जो कटा है ना, ये कस्टमर से ही होएगा, जो कस्टमर फर्स्ट टाइम बनाएगा वो इसको पिचकाई देगा जिस तरीके से भी पिचकाए। और इसका मेन कारण क्या है कि ये चीज़ जो है कम धार वाली है, ठीक है जी। तेज़ धार होगी तो फटाफट कट जाएगा। तो इसको भी एकदम परफेक्ट हो गया, इसको भी मैं ऐसे लगा देता हूँ, ठीक है जी। तो इस तरीके से अपना ये जो कनेक्टर है इसको भी यहीं से काट देंगे, फिर ये अपना चलने लायक हो जाएगा, ठीक है जी। इसमें अगर जैसे कुछ लग रहा है आपको, कुछ है, ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी है जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। अगर इसमें जैसे कि लग रहा होगा, कुछ भी लग रहा हो, कोई भी तार लग रहा होगा, तो आपका डिश में दिक्कत आई आएगी। ये चीज़ आपने हटा लेनी है। ये एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ वो आपने सुनना है ध्यान से। इस वाली तार में कोई चमकीला टाइप का कुछ भी नहीं लगना चाहिए। एक तो ये प्रोसेस है बस बताने का, ठीक है जी। तो इसमें आप जान चुके हो कि इसको कैसे कैसे लगाना होता है कनेक्टर को इस वाली वायर से, ठीक है जी। तो ये कनेक्टर आप लगाना सीख गए होंगे। बाकी तो इसमें अगर आपकी कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी हंड्रेड परसेंट आपकी हेल्प होगी। बाकी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्त यार में शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक पे, तब तक के लिए थैंक यू.